हेलो बच्चों, welcome to GanitAnk। बच्चों दिवाली हो गई है ना, अब बहुत आग लग गई है sir. Last phase of preparation, आखिरी कुछ महीने और फिर एग्जाम्स ही एग्जाम्स। तो अब क्या करे, कैसे करे, और अब नहीं किया तो नहीं होगा, राइट। ये लास्ट चांस है हमारा। हम सब जानते हैं, हम सब ये भी जानते हैं कि अगर मेरा सिलेबस दो या तीन बार पढ़कर हो जाता है तभी मैं 99 परसेंटाइल क्रॉस कर लूंगा, बेस्ट कॉलेज में एडमिशन ले पाऊंगा। बट करना कैसे है, कैसे मैं इन सारी चीजों को लास्ट फेज में मोटिवेशन के साथ आगे बढ़ाऊं, कैसे मैं पॉजिटिव रहूं और अपनी प्रिपरेशन को इंक्रीजिंग मोड में रखूं, ये सारी बातें प्लान कैसे करते हैं, एक्शन कैसे लेते हैं, रिजल्ट कैसे आना होता है, ये सब कुछ मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। ये वीडियो बहुत खास होने वाला है आपके लिए। और बच्चों इसके अलावा मैं एक और बात कहूंगा, प्लीज अपने सारे फ्रेंड्स, अपने सारे ग्रुप्स में शेयर करिए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यहां से एग्जाम्स का टाइम शुरू होता है और MHTCET, boards, आप सबके लिए बहुत कुछ आने वाला है इस चैनल पे। तो सब्सक्राइब पक्का कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ भरपूर शेयर करना। चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चा लोग, कोई भी कहानी, कोई भी कहानी, कोई भी सपना तभी अचीव होता है जब आप सपना देखते हो। कहते हैं ना, सपने उनके ही पूरे होते हैं जो सपना देखता है। तो ये बहुत सही है। पहला, आप खुद, क्या आप खुद वो सपना देख रहे हो? क्या आप खुद को विजुलाइज कर रहे हो अपने ड्रीम कॉलेज में? नहीं, अभी के अभी, अभी के अभी आप पॉज करो और अप, खुद को विजुलाइज करो कि आप कौन से इंजीनियरिंग कॉलेज में जाना चाह रहे हो, और, और वो जाने के लिए जो स्टेप्स लगने वाले मैं बताने वाला हूं। तो जो भी आप विजुलाइज कर रहे हो वो कमेंट करना, आपका वो विजुलाइज करने वाला कॉलेज कौन सा है, राइट। क्योंकि मुझे भी जानना है कि ज्यादा बच्चे कौन से कॉलेज के बारे में ड्रीम कर रहे हैं। तो बच्चा लोग, I am sure इस कॉलेज को हम पाएंगे, और कैसे? तो सबसे पहला स्टेप हमारा होगा यहाँ पर कि क्या हम हमारी प्रिपरेशंस को जानते हैं? क्या हमें पता है कि हमारी कितनी प्रिपरेशन हुई है, Maths में कौन से टॉपिक हुए हैं और कौन से नहीं हुए हैं, Physics Chemistry में हमारा हाल क्या है, आ, कैसे जानना है सर ये? चलिए अभी आप लोग भी ऐसा एक टेबल बनाएंगे और यहां पर क्लियरली डिफाइन करेंगे कि पंद्रह चैप्टर है, और मैं अभी सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस के बारे में बात कर रहा हूं। हमें पता है MHTCET में क्लास ट्वेल्थ और क्लास इलेवेंथ का भी होता है प्रपोर्शन, लेकिन अस्सी परसेंट जो है क्लास ट्वेल्थ है, और अभी हम फोकस करेंगे क्लास ट्वेल्थ पर ही। क्लास इलेवेंथ के सिलेबस को अब बाद में करेंगे, किसी तरह फिट करेंगे, अगला हमारा एम होगा। अभी क्लास ट्वेल्थ, क्योंकि हमारे बोर्ड्स भी देने हैं, अगर हम फ्रेशर है तो, अगर हम रिपीटर है, ड्रॉपर है, तब भी हमें ये अस्सी परसेंट इसी से स्कोर करना है। तो हमारा चाहे फ्रेशर हो चाहे ड्रॉपर हो, सबके लिए सेम बात होने वाली है, ठीक है। तो क्या मेरा कौन कौन सा चैप्टर हुआ है सर? लॉजिक हो गया है, तो फटाफट बनाइए और टिक करिए। मैट्रिसेस हो गया है सर, ये हो गया, ये हो गया सर, वेक्टर हो गया, या फिर वेक्टर नहीं हुआ, जो भी हुए या टिक करो। डिफरेंशिएशन हुआ, एओडी हो गया सर, सर ये पांच ही चैप्टर हुए हैं, राइट, जितने भी हुए हैं और जितने नहीं हुए हैं यहाँ पे मैंने लिखा है कितना एफर्ट आपको लग सकता है। देखिए ये वेरी करता है हर बच्चे से, और ये मैं मिनिमम कह रहा हूं, मतलब कि आपने बस एक्सरसाइजेस या फिर जो हम क्वेश्चंस लेते हैं क्लासेस में, कोई टीचर आपको पढ़ा रहा है या आप किसी को फॉलो कर रहे हो तो छह से आठ घंटा वो है ना लॉजिक खत्म कर देता है, तो बस उतना ही। इसके अलावा प्रैक्टिस तो आप बहुत कर पाओगे, लेकिन एक मिनिमम लेवल ऑफ चैप्टर जहां हम कह सकते हैं भाई हो गया है। इसके अलावा तो भाई प्रैक्टिस तो बहुत सारी हो सकती है, सर मैं ये बुक से सॉल्व कर रहा हूँ, मैं ये PYQ कर रहा हूँ, लेकिन मिनिमम दस से बारह घंटे आपको इस चैप्टर को कवर करने लगेंगे। एक बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, इसमें इसमें हर किसी का स्पीड अलग है, हर किसी का तरीका अलग होगा, लेकिन एक आइडिया दे रहा हूँ कि यार कौन सा चैप्टर बड़ा है और कितना टाइम उसको लगेगा। जैसे इंटीग्रेशन सबसे बड़ा है तो बारह से चौदह घंटे मिनिमम लगेंगे लगेंगे। तो इससे पता चल जाता है कि कौन से चैप्टर मुझे कब करना चाहिए। चलिए, तो ऐसा आपको Maths में करना है, सेम काम Physics और Chemistry में भी करना है। तो Physics के सारे चैप्टर लिख लीजिए, सारे चैप्टर अपने बुक में, अपने लैपटॉप में, जहां पे भी आप अपना प्रिपरेशन का बताने वाले स्टेटस क्या है, तो आपका स्टेटस क्या है, ये चैप्टर हो गया, ये चैप्टर हो गया, ये चैप्टर हो गया, बाकी रह गए जो भी है सर, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अच्छा कब मैं कहूंगा हो गया सर, क्या मैंने उस पर काफी क्वेश्चंस कर लिए हैं, क्या मैंने पढ़ के नोट्स बना लिए हैं, क्या मेरा वो पढ़ के हो गया है, तो कुछ चैप्टर्स तो होंगे ना जो मेरे हो गए हैं, राइट। तो यस सर इतने इतने हो गए सर, चार हो गए, बाकी बारह बचे, सर पांच हो गए, बाकी ग्यारह बचे, राइट। तो इस तरह हमें पता चल जाएगा कितने बचे हैं और कितना हो गया है। और रही बात आवर्स की, तो ये आपको निकालना पड़ेगा। जो बड़ा चैप्टर है, सबसे बड़ा चैप्टर है, उसको बारह से फोर्टीन आवर्स दे दो, जो उसके बाद है उसको दस से बारह घंटे दे दो, है ना, अपने हिसाब से टाइमिंग दे दो। उसके बाद है उसको एट टू टेन आवर्स दे दो, जो छोटा चैप्टर है उसको थ्री टू फोर आवर दे दो। ये डिफाइन करो आप, आपको पता है Physics Chemistry में, अगर नहीं पता हो तो किसी का चैनल आप फॉलो कर रहे होगे, किसी को, अपने टीचर को, अपने सीनियर को, किसी से पूछ लो और आवर्स लिख लो। आवर्स लिखने का फायदा क्या होगा मैं आगे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला काम आप सबको ये करना है, करोगे ना? देखो आलस नहीं करना है ना, आलस जो करेगा वो यहाँ पे सब खो देगा, राइट। तो ये हमारा पहला काम होगा। चलिए अब पता चल गया सर कि हमारा स्टेटस क्या है, कौन से कितने चैप्टर्स बचे हैं। अगला है, क्या मुझे पता है मैं कहां से पढ़ने वाला हूं? Do I know my resources? Next step है नो your resources, right. मैं कहां से पढ़ने वाला हूं, मेरे पास कितना टाइम है, कौन सी बुक, कौन सा चैनल, ये सब डिफाइन होना चाहिए। क्या होता है, बहुत बार हमारा समय इसमें बर्बाद हो जाता है कि मैंने इसके भी सेशन देख लिए, इसके भी सेशन देख लिए, इसके भी सेशन देख लिए, और देखने से पढ़ाई नहीं होती। जब तक मैं खुद नहीं सॉल्व करूं पढ़ाई होती ही नहीं है, राइट। तो ये बहुत जरूरी है कि मैं डिफाइन करूं और एक ही बुक को फॉलो करूं, एक ही चैनल को फॉलो करूं, right. There should be one book, one channel, one, है ना, सारा चीज जो है एक ही नोट्स, ऐसे नहीं बहुत सारे बतेरे नहीं करना है, एक ही बुक जहां से प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है, बस खत्म। ये जो वर्ड है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका बहुत टाइम सेव करता है। क्लैरिटी, क्लैरिटी होनी चाहिए कि मैं क्या करने वाला हूं, किससे, जिसका समझ गया वही आपका भगवान है, उसी से आपको फॉलो करना है सारा, ठीक है। तो आपने ये क्लियर रखना है, बहुत क्लियर रखना है, दस जगह नहीं भटकना है। और एक बार क्लियर हो गया फिर बस पता है मुझे कि मैं अरिहंत ही यूज करूंगा या टारगेट ही करूंगा या पीएलपीएन ही करूंगा, जो भी बुक करूंगा, या प्रीवियस ईयर की कोई बुक ही करूंगा, या मुझे पता है मैं यूट्यूब चैनल ये एक्स का देखूंगा या वाई का देखूंगा या जेड का देखूंगा, बस Physics के लिए यही देखूंगा, Chemistry के लिए यही देखूंगा, Maths के लिए यही देखूंगा। उसके अलावा टाइम, टाइम कितना है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं।
नोट्स मेरे बने हुए हैं, किसी के शेयर किए हुए हैं, जो भी है मेरे पास नोट्स रेडी है। प्रॉब्लम सॉल्विंग, बहुत सारे लोग कहते हैं सर मैं प्रीवियस ईयर करूं या ये करूं या वो करूं, एक पैटर्न बना लो, कोई भी चैप्टर होगा उसके बाद उसके 23, 24 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करूंगा, बस, है ना, हो गया। इतना भी नहीं होता है, एक साल के करूंगा तो भी बहुत है। मुझे चैप्टर्स को कंप्लीट करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि एक ही चैप्टर के हजारों क्वेश्चंस कर लिए, हमने एक चैप्टर के 200 क्वेश्चंस कर लिए, बहुत है। उसके आगे मुझे नेक्स्ट चैप्टर में बढ़ना पड़ेगा। बड़ा चैप्टर है 200 क्वेश्चन, छोटा चैप्टर है 100 क्वेश्चन, 150 क्वेश्चन, तो अकॉर्डिंगली हम मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। अब बात करते हैं टाइम, सबसे बड़ा फैक्टर इन रिसोर्सेज में। बाकी तो मैं डिफाइन कर लूंगा, ये मेरे हाथ में नहीं है सर, ये भागते रहता है। तो चलिए थोड़ा सा और नॉलेज लेते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं कितने दिन हमारे पास है, कैसे मैं अलोकेट कर सकता हूं। बच्चा लोग, आज जब आप वीडियो देख रहे हो, आज है 8 नवंबर, राइट। 8 नवंबर से मैं अज्यूम कर रहा हूं, मेरा टारगेट है कि 1 फरवरी तक सब कर लूंगा। कुछ लोग कहेंगे सर 1 फरवरी कैसे सर, हमारा बोर्ड होगा वो होगा। देखो बच्चा, मैं जानता हूं आप लोगों के बहुत सारे गोल्स है, JEE Mains भी गोल्स होंगे, राइट, बहुत सारे लोगों का सीईटी गोल है, बहुत सारे लोगों का बोर्ड है, लेकिन आपका प्राइमरी गोल कौन सा है, मतलब जिससे आपको कॉलेज लेना है। अगर आपका JEE Mains में 98 परसेंटाइल आने वाला है तो आप JEE Mains को प्राइमरी रखो। अब कैसे आने वाला है, क्या आने वाला है, आपको पता है। आप जितना प्रिपरेशन कर रखे हो, क्या आपके स्कोर 140 150 के ऊपर जा रहे हैं, तभी आप लोग JEE Mains की तरफ देख सकते हो। अदरवाइज JEE Mains देनी है एक्सपीरियंस के लिए, लेकिन हमारा प्राइमरी गोल जो है वो सीईटी होना चाहिए। और बोर्ड्स हमारा प्राइमरी गोल नहीं हो सकता क्योंकि उसके बेसिस पे हमारे कोई एडमिशन नहीं है। हाँ, लेकिन बोर्ड्स में मुझे 80% लाने हैं, और वो कैसे ला सकते हैं? अगर मैं सीईटी कर रहा हूं या मैं JEE Mains कर रहा हूं तो उसी के दौरान साथ साथ में बोर्ड की टेक्स्ट बुक खोल ली और थोड़े क्वेश्चंस वहां से कर लिए। अब डिफरेंशिएशन मैं सीईटी के लिए लगा रहा हूं या JEE Mains के लिए लगा रहा हूं, तुरंत तुरंत बोर्ड की बुक निकालो, आधा एक घंटा दो दो चार चार क्वेश्चंस कर लो, देख लो। साइकोलॉजिकली जीतना है वो चैप्टर को आपको बोर्ड्स लेवल पे। अगर मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जेई के लिए या सीईटी के लिए करा है तो बोर्ड की टेक्स्ट बुक में जो न्यूमेरिकल्स है वो लगा लिए। बच्चा ये करने से आपके 80% पक्का बोर्ड्स में हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कि टाइम कितना है मेरे पास। अभी हमारे पास 22 डेज हो गए नवंबर में, फिर उसके बाद 31 डेज दिसंबर में और 30 डेज अराउंड जैन में, तो कितने हो गए 83 डेज है। अब 83 डेज है मेरे पास पूरे पूरे। अब इन 83 डेज में मैं अज्यूम कर रहा हूं कि कॉलेज का प्री बोर्ड होगा। जब प्री बोर्ड की एग्जाम होती है तो 5-6 दिन एग्जाम चलती है और हम 5-6 दिन उसके अराउंड ही घूमते रहते हैं, यही पढ़ना है वही पढ़ना है करते रहते हैं। तो मैं समझता हूँ यहाँ पे 10 दिन हमारे चल जाएंगे। फिर JEE Mains भले आप एक्सपीरियंस के लिए दो, लेकिन 5 दिन वो लेके जाएगा, एक दिन एग्जाम का है, सेंटर कहीं और हुआ तो और जाना पड़ेगा यहाँ वहाँ, या 2-4 दिन हम थोड़ा सा ना सर JEE Mains का पेपर है कुछ तो देख लूँ कुछ तो कर लूँ, ये चैप्टर कर लूँ, वो थोड़ा सा हम 4-5 दिन। और इसके अलावा प्रैक्टिकल सबमिशन में बहुत बार बुलाने वाले हैं आपके कॉलेजेस, आपको कम से कम 5-6 दिन तो जाने ही वाले हैं यहाँ पे ना, 5 डेज में यहाँ भी पकड़ लेता हूँ। तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि 20 डेज मेरे जो है वो ऐसे ही जाने वाले हैं। और भी अगर मैं कभी बीमार पड़ गया, कभी अनचाहे कोई गेस्ट आ गए, कोई अनचाहे काम हो गया, तो मैं और 3 दिन और तीन दिन मैं एक्स्ट्रा ऐसे ही पकड़ रहा हूं कि यार कभी कुछ भी हो सकता है। तो 23 डेज मेरे मेरे पास नहीं है। अब जब मैं प्रैक्टिकल सबमिशन की बात कर रहा हूं, आप बोलोगे ज्यादा दिन बुला लिया, कम दिन बुला लिया, ये वो ऐसा वैसा, तो मैं पूरा दिन पकड़ रहा हूं, लेकिन आधा ही दिन जाता है, आधा दिन आपके पास फिर भी रहेगा, लेकिन फिर भी मैं बहुत एक्सट्रीम लेके जा रहा हूं ये चीजें, बहुत एक्सट्रीम। तो मैं ये कहता हूं कि मेरे पास अराउंड सिक्सटी डेज है। बच्चा लोग अब तो आपको आग लगनी चाहिए। इफेक्टिवली मेरे पास कितने दिन है? सिक्सटी डेज है। और हर दिन मैं हर दिन मैं दस घंटा मिनिमम पढ़ूंगा, ज्यादा भी पढ़ लूंगा। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर मैं ऑफलाइन कोचिंग जाता हूं, है ना, कुछ बच्चे कहेंगे जो ड्रॉपर्स है वो तो भाई बिंदास थे, वो तो कर लेंगे, लेकिन जो फ्रेशर है, सर मुझे कॉलेज जाना पड़ता है, मुझे कोचिंग जानी होती है ऑफलाइन, बहुत सारी चीजें, जहां भी जा रहे हो वहां पे पढ़ाई कर रहे हो ना, तो उसको भी आप काउंट कर सकते हो, लेकिन इफेक्टिवली पढ़ाई होनी चाहिए दस से बारह घंटे, है ना। कॉलेज जा रहा हूं उसे मस्ती नहीं कर रहा हूँ, थोड़े घंटे कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे आवर्स अब अब आखिरी फेज है, अब यूटिलाइज करना पड़ेगा। तो दस से बारह घंटे में रोज पढ़ूंगा, सिक्सटी डेज इफेक्टिवली है, इनमें से बहुत सारे दिन काम आ जाएंगे, लेकिन स्टिल सिक्सटी डेज मेरे पास है। तो अब मुझे बहुत क्लैरिटी मिल रही है कि मेरे कितने चैप्टर बचे, Maths में दस चैप्टर बचे, Chemistry में ग्यारह बचे, Physics में बारह बचे। मुझे बहुत तरीके से पता है कि मेरे पास दिन कितने हैं, सिक्सटी। तो ओवरऑल थर्टी थर्टी two chapters, sixty days, बहुत क्लैरिटी मिल रही है। ऐसी क्लैरिटी आपको आनी चाहिए आज के आज। बच्चों एक घंटा दो घंटा देना पड़ेगा, लेकिन ये बहुत वर्थ रहेगा। ऐसा मत सोचना इससे टाइम चला जाएगा, ये बहुत वर्थ रहेगा। फटाफट फटाफट अपनी बुक निकालो, ये सब कैलकुलेट करो, और क्योंकि हर बच्चा अलग है, मैं हर एक के लिए नहीं कर सकता, लेकिन मैं आपको बता सकता हूं कैसे आपको करना है। तो आपके पास क्लैरिटी होनी चाहिए कितने दिन और कितने टॉपिक्स बचे हैं, राइट। Maths में, Physics में, Chemistry में, कोई बायो वाला हो तो बायो में, राइट। तो बहुत क्लैरिटी होनी चाहिए। इसके बाद अब आपको वीकली टारगेट सेट करने हैं। यस, हमारे पास अराउंड सिक्सटी डेज मतलब कितने, एट टू नाइन वीक्स है। सो नाइन वीक्स में मैं कैसे इस सिलेबस को कवर करूंगा, this is the most important thing, right. Sixty sixty three days बोला ना हमने, तो नाइन वीक्स, तो वीकली टारगेट हमें सेट करना है। This is the most most most, क्योंकि जो टारगेट मेजरेबल है ना वही अचीव हो सकता है। अगर मैंने मेजर कर लिया कि इतने दिन में इतने चैप्टर्स करने हैं, जैसे भी हमने कहा कि टेन चैप्टर्स Maths में, ग्यारह चैप्टर्स Physics में, बारह चैप्टर्स Chemistry में, तो मुझे समझ गया थर्टी थ्री चैप्टर्स और नाइन वीक्स। तो अब मुझे बहुत क्लैरिटी है, तीन से चार चैप्टर करना ही पड़ेगा, बड़े छोटे इसका मिक्स करके करना पड़ेगा। तो बहुत क्लियरली हमें चलना है, बहुत ही क्लियरली। मेजरेबल गोल्स बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे बच्चों। तो अब अज्यूम करते हैं कि मैंने एक हफ्ता प्लान कैसे करना है बताना है आपको, <coughs> और आपको आगे आगे बढ़ते जाना है। वीकली प्लान, एक वीक में प्लान करना है और आगे बढ़ना है। डिफरेंशिएशन मैंने अज्यूम किया, इस वीक में मैं ये तीन चैप्टर करूंगा, तीनों ही बड़े बड़े चैप्टर्स है, डिफरेंशिएशन, करंट इलेक्ट्रिसिटी, अल्डिहाइड कीटोन। कभी आपको हो सकता है ये छोटा लो ये बड़ा लो। अब मैं यहां पर अपनी कहानी शुरू करता हूं, वन और टू। <clears throat> वन और टू मतलब सब्जेक्ट वन सब्जेक्ट टू। सब्जेक्ट वन वो रहेगा जिसमें मैं ज्यादा घंटे पढ़ता हूं। अज्यूम करो मैं चार से पांच घंटे पढ़ूंगा सब्जेक्ट वन को, हाँ चार से पांच घंटे सब्जेक्ट वन, ताकि एक बहुत अच्छा बड़ा चंक मेरा खत्म हो जाए। और सब्जेक्ट टू को मैं तीन से चार घंटा पढ़ूंगा, है ना, सब्जेक्ट टू। और कोई अगर चाहे तो थर्ड सब्जेक्ट पढ़ सकता है, अदरवाइज अब वन वन आवर हम लोग जो है रिवाइज बैकलॉग के लिए रख सकते हैं ना, रिवीजन बैकलॉग इसके लिए रख सकते हो। तो ऐसे करके मैं दस घंटा मिनिमम पढ़ूंगा। कुछ बच्चे इसको बढ़ा भी सकते हैं, वन से टू हो सकता है, है ना, लेकिन दस ग्यारह घंटे मिनिमम पढ़ना ही पढ़ना है। सर इसमें लेक्चर्स जो मैं करता हूँ वो भी इंक्लूड कर लूँ क्या? कर सकते हो कि आपने डेढ़ दो घंटे का लेक्चर किया, चलिए वो सब्जेक्ट वन का ही हुआ पार्ट हुआ, राइट। तो ऐसे आपको है ना अटेंड करना है। सर थर्ड सब्जेक्ट भी करूँ क्या? ये आपकी इच्छा, कुछ लोग कर सकते हैं तीन सब्जेक्ट, लेकिन आपको फिर अब डिवाइड करना है कि यहाँ पर मैं सब्जेक्ट वन कौन सा लेता हूँ और सब्जेक्ट टू मेरा कौन सा होगा, सब्जेक्ट वन कौन सा है, सब्जेक्ट टू कौन सा है, है ना। ऐसे आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि मैं Maths कर रहा हूँ, राइट, पहले तीन दिन में Maths कर रहा हूँ सब्जेक्ट वन, ठीक है, या दो दिन मैंने सब्जेक्ट वन दिया तो डिफरेंशिएशन मेरा अच्छा खासा कवर हो गया। तीसरा दिन भी मैं हो सकता है Maths कर रहा हूँ और मैंने यहाँ पे डिफरेंशिएशन का अच्छा खासा कर लिया है, और मेरा ये तीनों दिन में सब्जेक्ट टू जो है वो हो सकता है Physics है, तो Physics में मैंने भी काफी कुछ तीन दिन में उखाड़ लिया है। फिर यहाँ पे आया subject one chemistry, again subject one chemistry, again subject one chemistry, और पूरा हफ्ता मेरा सब्जेक्ट टू Physics ही रहा, राइट। तो ऐसे करके आपको सबको टाइम देते आएगा और आप जो है ये अपने गोल्स को अचीव कर लोगे। संडे अगेन रिवीजन जो भी मैंने पढ़ा है, या कोई टेस्ट मैं देता हूं वो, या कोई बैकलॉग कवर करना है वो, तो मैं ऐसे करके, या अगर मैं कहीं आगे पीछे हो गया, मेरा नहीं कवर हुआ, तो वो भी हम कवर कर सकते हैं। तो ऐसे मुझे पूरे हफ्ते को प्लान करना है, सिस्टमैटिक तरीके से बुक पर लिखना है और टिक करना है, है ना। अगर ऐसा करोगे, मैं कह रहा हूं ना, जीत आपकी है मेरे बच्चों, कोई नहीं रोक सकता आपको अपने गोल्स की तरफ, है ना, दौड़ते हुए पहुंचने में, राइट। बहुत फटाफट। और ये आप करो, आप दो हफ्ते करो, आपको इतना पॉजिटिव एनर्जी मिलेगा, आपको लगेगा यही करना है मुझको। देखो शुरुआत करनी पड़ेगी, होगा क्या, करूंगा तो कैसे होगा, क्या होगा, अगर ये सोचते रहोगे तो नहीं होने वाला हमसे। अगर आप करना चाहते हो तो आपको शुरुआत करनी पड़ेगी और आपको प्लान करना पड़ेगा, आपको अपना एक से दो घंटा देना पड़ेगा और फिर आप फ्लो में बैठ जाएंगे, ठीक है। याद रखिए, बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर मेरा ना मोटिवेशन कम हो जाता है, दो दिन करता हूँ तीसरे दिन ही नहीं हो पाता, तीन दिन करता हूँ वो इंस्टाग्राम का रील और ये वो ही चला जाता है। बच्चा लोग, मैंने ये बात सीखी और मैं आपको भी कहता हूँ, एक्शन लेने से रिजल्ट आएगा और रिजल्ट से मोटिवेशन मिलता है। This arm techno arm yourself कहते हैं इसको, राइट। आप जितना एक्शन लोगे आपको रिजल्ट दिखेगा और वो रिजल्ट मोटिवेट करेगा आपको, मोटिवेशन मिलते से फिर और एक्शन लोगे। तो वही कह रहा हूं, एक दो हफ्ता आप करके देखो, इस साइकिल में आप आ जाओगे और इस साइकिल में आ गए कि पॉजिटिवली आप आगे बढ़ना स्टार्ट करोगे। और यही तो मुझे करना है GanitAnk के बच्चे, मैं चाहता हूं कि हम सब बहुत आगे निकले और, है ना, और हमारे ड्रीम कॉलेज की तरफ जाए, राइट। तो आपको ये करना है। यहाँ आपको मतलब कोई कोई भी डिमोटिवेशन नहीं हो सकता आपका, कोई स्ट्रेस आ ही नहीं सकता अगर आप ये सब फॉलो कर रहे हो, ठीक से फॉलो कर रहे हो, पॉजिटिवली फॉलो कर रहे हो, ठीक है ना बच्चा। तो मैं फिर से कहता हूं, विजुअलाइज योरसेल्फ डेली कि मैं उस कॉलेज में जाके रहूंगा। यही आपका बिगेस्ट मोटिवेशन है, आपको एक्शन लेने के लिए मजबूर करेगा। और एक बार आपने एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया तो फिर आप एक पॉजिटिव साइकिल में निकल जाओगे। तो बच्चों, है ना, मैं बहुत कुछ लेके आने वाला हूं आपके लिए अगले कुछ महीने में। बहुत कुछ, कुछ फ्री रहेगा, कुछ पेड रहेगा, लेकिन जो भी रहेगा वो आपके बहुत फायदे के लिए रहेगा। तो आप मेरी व्हाट्सएप कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हो, या आई बटन दे रहा हूं, है ना, आप लिंक पे जा सकते हो। व्हाट्सएप कम्युनिटी इस साल के बच्चों के लिए पहली व्हाट्सएप कम्युनिटी मैं बना रहा हूं। इसमें आपको नोट्स और कई सारी चीजें मैं शेयर करूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल भी फॉलो कर सकते हो। आपने अगर ऐप को डाउनलोड नहीं किया वो भी कर सकते हो। आप बस जुड़े रहिए इस यूट्यूब पर और ऐप के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू मैं आपके साथ आपकी एग्जाम्स तक, इनफैक्ट एग्जाम्स के बाद भी हमेशा आपके साथ रहूंगा। ऑल द बेस्ट, करके दिखाना है, मचाना है। Thank you.